हेलो फ्रेंस आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्राखंड अरिनस्त सेवा चैन आयोग की नियू रिकिर्मेंट नोटिफिकेशन जो की फ्रेंस यहां पर जारी की गई है आपके फ्रेंस सम्हूं गय में सीधी भरती के अंतरगत हॉम गार्ट एवं नागरिक सुरक्ष मुख्याले उत्राखंड के अंतरगत हवल्दार प्रोसिक्षक के रिक्त पदों पर आपका फ्रेंस नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसके लिए 26 मार्च 2024 से 15 अपरेल 2024 तक आप इसमें ऑनलाइन आविदन कर सकते हैं इस वेकेंसी से रेटेट जानकारी आपको फ्रेंस आपको यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ इन सिगनेचर के जो डाइमेंशन है उस से रेटेट जानकारी आपको दी गई है नीचे आने पर आपको अप्लाइन आव का आप्शन मिलता है आप इस आप्शन पर क्लिक करेंगे रेडिस्टेशन करने के लिए इसके लिए नेम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा इसके बाद आपको यहाँ पर आपका मदर नेम एंटर करना होगा इसके बाद है डी ओबी मिन से डेट आप बर्थ तो आप इस कलेंडर पर जाएंगे आपकी फैंसे यहाँ से जो भी डेट आप बर्थ है वो डेट आप आप चाहिए दो हजार चौविस को काउंट हो कर जाएगा इसके बाद जेंडर सेलेट कीजिए मेरिटल स्टेटर्स आपको सेलेट करना होगा नेशनल्टी आपको यहां पर सेलेट करनी है इसके बाद है रिक्वाइड अलबिटी अब यहां पर कम से कम एक आप यहां पर होना तक आपको इतने भी ऑप्शन दिये गया है इन में से कोई एक ओप्शन हो आपका होना जरूरी है अब जैसे आपने उत्राखंट राज्य से हाई स्कूल या इंटरमेरेट कक्षा पास आउट की है या आपके स्पाउज या पैरेंट रेगुलर एंप्लोई है आम्ड फोर्स म सकते हैं पर अधर स्टेट केंडिट है उस कंडिशन में उत्राखंट से आपका यहां पर हाई स्कूल या इंटरमेरेट पास आउट होना जरूरी है तो यह फ्रेंट से आपको यहां पर क्लियर होना चाहिए इसके बाद डॉमिंशल आपका उत्तराखंड है तो आप यहां जानकारी देनी है परमान पत्र संख्या क्या है कि जिले से जाड़ी हुआ है और कब तक यह वैलिड है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे आपके का सर्टिफिकेट पर यह जानकारी मेंशन होती है अगर आपका उत्राखंड निवासी नहीं है तो आपको यहां पर सिर्फ जनरल से ही अप्लाय आप कर सकते हैं बस इधान रखेगा अधर स्टेट कंडिशन में उत्राखंड राज्य से आपका तैंधें त्वेल पास आउट होना जरूरी है इसके बार आपकी मेल आईडी और मॉबाइल नंबर आपको देना है यह आपका एड़र सॉप्शन पास वर्डट क्रेड़ करना होगा आस आप डास आपको यहां पर एक स्बस्ट ट्रथ करेंगे चाहए है आपन्य उसके तॉर्श ओर ट्यूजिशन प्हाइं होना जरूरी है जैसे यह धाप से हरा ऐसके हैजिए आप यहां पर क्रेंगने इस सोटे पिन को एंटरिंगे कर देंगे इसके बाद फैंसे यहां पर देखिए आपका रडिस्टेशन कंप्रीट हो जाएगा रडिस्टेशन कंप्रीट होने के बाद आपकी जो मेल आइडिया मॉबाइल नंबर है जो आपने पासवर्ड क्रियेट किया है जो यह कैप्चर कोड़ है यह डाल कर आप फैंस से आप से यहां पर पूछता है कि अगर आप पहले से उत्रकंट होंगार्ट च्वा नागरिक सुरक्षा विभाग में कारणत है तो आप यस कर सकते हैं नहीं तो आप यहां पर नो करेंगे क्beliक्शन में सबसे पहले तैन्थ के आपको एंट्री करनी है स्कूल या डिगरी का आपको अैपको यहांपर सेलECTION करना है इसके वार किसे स्टेट से आप ने इसको पास किया है आपके बॉर्ड का नाम क्या है वो बॉर्ड का नाम आपको सेलेट करना होगा arrow passing क्या है तो आप इस calendar के माध्यम से आपका arrow passing select कर सकते हैं stream select करना है और इसके बार अगर आपको CGPA है तो CGPA marking system है तो marking system यहाँ आपको यहाँ पर देना होगा यहाँ पर आपको देना है आपके obtain marks यहाँ पर आपको total marks और उसके बार आप यहाँ से इसे add कर देंगे ऐसे ही friends अब आपको यहाँ पर tempus 2 की entry करनी है तो आपके friends से यहाँ पर जो भी degree है वो आपको select करना है किस state से आपने इसको pass किया है किस board या university से आपने इसको pass किया है year of passing क्या है वो आपको यहाँ पर जानकारी देनी है stream कौन सी है subject कौन सी है तो यहाँ पर देखिए आपको subjects की जो name है वो आपको मिल जाते हैं आपको यहाँ पर आपके subjects की जो name है वो आपको यहाँ पर fans से सेलेक्ट करने होंगे तो आपके according जो भी subjects आपने यहाँ पर पड़ी है आप यहाँ पर उन subjects को choose कर सकते हैं जैसे आप यहाँ पर subject को choose कर लेंगे इसके बार marking type में जाएंगे और same CGPA marking या grade जो भी आपका option यहाँ पर applicable है उसके according आप यहाँ पर options के entry करेंगे और उसके बाद friends add qualification कर देंगे qualification add होने के बाद अगर आपने territorial army में 2 साल तक service की है या NCC का B certificate है C certificate है आपके पास है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं इसके बाद exam center आप कौन सा चाहते हैं वो आपको यहाँ पर choose करना होगा इसके बाद कोई भी criminal case आपके खिलाफ है या नहीं है वो जानकारी देनी है कोई भी ID proof आप select कर सकते हैं ID proof select करने के बाद उस ID proof का number आपको देना है और उसके बाद continue कर देना है इसके बाद friends next option photograph and signature upload का है तो यहाँ पर देखिए photograph and signature आपको upload करने है jpg format में और यहाँ पर choose file का option है तो यहाँ पर friends देखिए जब आप photo assign upload करते हैं तो यहाँ पर देखिए एक option है click here to view का तो आप इस option पर click करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का dialogue box open होगा और यहाँ पर देखिए friends आपको आपकी जो size है जो भी photo and signature के लिए आपसे माग गया है जब आप upload करते हैं और कोई भी error आता है तो वो आपको कहता है कि कौन सा support आपको यहाँ पर करेगा pixel उसी pixel में आपको यह convert करना है तो MS Paint में आप open करेंगे आपके photo या signature को और उसके बाद resize tab पर click करने के बाद pixel को select करेंगे और जो भी value आपसे माग गई है वो value आपको यहाँ पर देनी होगी और उसके बाद friends आप यहाँ पर उसका pixel change करेंगे और उसके बाद इसे jpg picture में save कर लेंगे ऐसा ही friends signature को भी आपको open करना है ms paint में resize का tab दबाना है और उसके बाद required pixel को डाल कर आप friends इसे resize कर लेंगे और उसके बाद jpg size में आप इसे upload कर लेंगे इसके बाद इस आपका यहाँ पर यह upload होगा तो friends जैसे मैंने sample के तोर पर यहाँ पर देखिए जो preview section है यहाँ पर आप declare करेंगे declare करने के बाद proceed का जो यह option है आप इस option पर क्लिक करेंगे और इसके बाद friends अब आपको payment करना होगा payment करने के लिए आपको pay now का option मिलता है आप इस option पर क्लिक कर सकते हैं इसके बाद friends multiple options है जैसे आप card का use करना चाहे तो card से payment कर सकते हैं UPAI से use करना चाहें तो UPAI से payment कर सकते हैं net banking से कर सकते हैं तो आपके according जो भी options आप payment यहाँ पर verify करना चाहें वो payment आप यहाँ पर verify करनेंगे तो आपकी जो process है वो complete हो जाएगी